<laughs> खैर मैं जो अगले सवाल पे आ रहा हूँ वो थोड़ा गंभीर किस्म का सवाल है।
जी।
ashwin, जिस उम्र में आप बात कर रहे हैं कि म्यूजिक का इतना क्रेज कि हारमोनियम भी बजा लिया, तबला भी बजा लिया, म्यूजिक सेट कर दिया, घर पे रियाज चल ही रहा है, घर पे सीख ही रहे हैं, परिवार में संगीत की परंपरा है ही, क्या इन सारी चीजों को मैं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली आपके डिसिप्लिन से जोड़ सकता हूं? क्या आपको आज ये लगता है कि आप अपने पीयर जो ग्रुप था उसमें डिसिप्लिन के मामले में उनसे बेहतर थे? क्या आज आप ये, आपको लगता है कि आपके साथ उस उम्र में बच्चे जो बदमाशियां करते हैं, जिस तरह की आ, गलत संगत में चले जाते हैं कई बार, उन सब चीजों से आप बचे रहे और उन, उन सब चीजों से बचाए रखने वाली जो मूल चीज है वो संगीत थी?
संगीत थी, माँ पिताजी के संस्कार थे, वो दोनों एज अ, जैसे शख्सियत उनकी इतनी प्योर थी कि ना, ना, नॉट बिकॉज वो मेरे माँ बाप हैं, पर मैंने बहुत कम ऐसे, अ, इंसान देखे हैं जिनके अंदर इतनी अच्छाई है। उनकी सिखाई हुई वो बातें मैं आज भी, अ, सबकॉन्शियसली बहुत पालता हूँ कि मैं, अ, किसी का बुरा नहीं चाह सकता, चाहकर भी नहीं चाह सकता। मैं समझ सकता हूँ कि अच्छा ये इसमें बुरा नहीं चाह रहा, ये शायद इनका नजरिया अलग होगा, पर वो मैं कर नहीं पाता उस चीज़ को, या, अ, शॉर्टकट्स नहीं आते मुझे, मुझे हर चीज़ की तह तक जानी होती है। वो मेरे पिताजी का टेक्निकल ब्रेन इंजीनियर हैं वो, तो, अ, उन्होंने भी बचपन से ही, मैं वो स्कूटर रिपेयर करने बैठते थे, तो by the time I was six seven years old मेरे हाथ में वो, अ, टूल्स देना और ये, ये मुझे अगला ये चाहिए, वो मुझे देखते नहीं थे। जैसे सर्जिकल प्रोसेस होता है ना जो हॉस्पिटल में, वैसे वो करते थे कि मुझे अभी ये नोज प्लायर चाहिए, आठ नंबर का स्पैनर चाहिए। तो एंड तीसरे चौथी बार तक तो मैं रेडी हो गया था कि इसके बाद ये नट का आठ नंबर होगा, इसका ये होगा। सो मेरा भी ब्रेन ग्रास्पिंग में बहुत पावरफुल था उस time. I think I was only lucky I should say कि, अ, ऊपर वाले की दया भी थी, और इन दोनों के जेनेटिक्स में वो चीज़ें ऐसे मिलके आई हैं मेरे लिए, और दोनों ही चीज़ों का योगदान रहा। म्यूज़िक तो था ही, म्यूज़िक के जो परिभाषा है उसमें क्या, जैसे, अ, प्रोसेस एक ग्राफ का होता है, आलाप हुआ, उसके बाद फिर जोड़ हुआ, अगर तंतकारी बजा रहे हैं या गायकी बजा रहे हैं तो ख्याल में बढ़त, उसकी विस्तार में एक उसका एक there is a method to the madness. वो जो मेथड है वो पहले मुझे जल्दी समझ में आ गई, तो उसकी एक्सटेंशन का ही रोल समझ लीजिए कि वो डिसिप्लिन जहां बैठा कि रियाज करना ही पड़ेगा। अब एक जगह ऐसे हुआ कि आकाशवाणी का प्रोग्राम था और उस दिन कुछ खास नहीं बजी, बहुत बुरा हुआ टू बी ऑनेस्ट, बट मैं पॉलिश्ड, अ, कह रहा हूँ कि कुछ खास नहीं बजी थी। तो शाम को माँ ने कभी डांटा नहीं, दोनों ने भी कभी नहीं डांटा मुझे, अ, इतना ही बताया कि, अ, रियाज हुआ नहीं था इसलिए शायद ऐसे बजा होगा, बस इतना बोल के वो चुप हो गई। और वो मेरे जगह में ये क्या नहीं डांटने का जो असर पड़ता है वो ज्यादा पड़ता है।
डांटने से क्या बच्चे छुपाने लगते हैं फिर, जो नहीं डांट के जो उन्होंने मुझे खोल दिया ना दिमाग को, वो अलग ही हो गया। तो तब से फिर रियाज की इंपॉर्टेंस समझ में आके नहीं करता था मैं। एक तो मैं रियाज करता था ताकि मुझे पढ़ने की जरूरत ना पड़े। जब भी दोनों बात करते थे कि अरे इसके हाफ ईयरली में कम मार्क्स आए हैं, तो फिर मैं तुरंत तानपुरा ऑन करके अपना बैठ जाता था। तो बोलते कि अच्छा रियाज पे बैठा था, ठीक है अभी इसको पढ़ने मत बोलना, नहीं तो मेरे ऊपर वो आफत आएगी कि अरे तुम पढ़ाई नहीं कर रहे हो, तुम्हारे मार्क्स कम आए, जो भी। सो आई वुड एक्चुअली मेरा रियाज का ये एस्केप था कि मुझे पढ़ने की जरूरत नहीं हो। सो डिसिप्लिन आता गया। I think it's the culture they gave me, it's the, the importance of being truthful, being, uh, uh, earnest with what you do. उसकी एक, uh, क्या कह सकते हैं, उसमें एक सादगी चाहिए, उसमें एक बहुत प्योर सरेंडर चाहिए। उस चीज को उन्होंने सबकॉन्शियसली मुझे बताया by being who they were. ऐसे बताया नहीं उन्होंने, क्योंकि उनको भी नहीं मालूम था, वो लोग नेचुरली थे ही वैसे, तो शायद वहां से आया है वो। But yes, discipline has played a very important role. Plus मेरा डरपोक होना, बचपन में दो बार खेल के समय मेरा, मेरे दोनों हाथ टूटे हैं। एक वो राइट रिस्ट टूटा था फुटबॉल के टाइम, और एक बार पेड़ चढ़ के पेड़ से गिर गया तो लेफ्ट रिस्ट उसके पहले टूट गया था। तो वहां से भी थोड़ी बहुत मस्ती मैंने भी की थी, पर वहां से वो बैठ गया कि नहीं बजा नहीं पाऊंगा मैं। I used to be a cricketer, मैंने स्कूल में क्रिकेट रिप्रेजेंट किया था, पर वही बात हो गई कि बजा नहीं पाते तो फिर मैं शायद क्रिकेटर होता अगर मैं बजाता नहीं तो, बट वो भी रह गई बात। प्लस ये जेलस जो स्कूलमेट्स थे उनसे बुलिंग बहुत हुआ है मे-, मेरे ऊपर, तो वो सारी चीज़ों के असर से ना मैं सिकुड़ा नहीं, बल्कि I used to be a loner, and मेरे साथ मेरा म्यूजिक ही था जो भी था, प्लस सुनना और कैसेट्स और ये वो सब, उस, वही उसी में रह गया मैं एक्चुअली।
ये आज जो आप अपनी सारी बचपन की पोल खोल रहे हैं, जब ये interview आपके घर के जो बड़े लोग हैं वो देखेंगे तब पता चलेगा कि अच्छा वो बात थी कि ये
नहीं, उन्हें सारी बातें पता थी दोनों ने, मतलब पिताजी भी, माँ भी। माँ तो अब नहीं रही, पर, अ, उनसे कोई बात, जबकि, अ, क्या कहते हैं, गर्लफ्रेंड मेरी एक ही बनी जो अभी, अ, मेरी पत्नी है, पर वो भी विषय मैंने घर पे तुरंत खोल दिया था कि ये है, अब आगे क्या होगा मुझे नहीं पता, पर ये है। तो मैं उनसे कभी कोई चीज़, उन्होंने भी वैसे ही ब-, मेरे साथ रखा रिलेशन की, दोस्त ज़्यादा थे मेरे, तो कोई भी चीज़ छुपी नहीं थी उनसे। आ, तो ये सारी बातें वो तो जानते ही हैं एक्चुअली।
दो छोटी-छोटी बातें आपको बताता हूँ। पंडित छन्नूलाल मिश्रा का बचपन का एक किस्सा, एक बार वो, अ, नहाने चले गए बिना बताए घर पे, नदी में।
हम्म।
तो उनके पिताजी जब आए और उन्होंने पिटाई करना शुरू किया तो उन्होंने और कुछ नहीं कहा सिवाय यही कहा कि अगर तुम डूब जाते तो गायक कैसे बनते। तो
हाँ, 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 हाँ।
वो जो आप बात कह रहे हैं ना कि डर था कि हाथ टूट गया तो बजाऊंगा कैसे, ये ये डर नहीं है कि हाथ टूट गया तो मेरे मेरा फिजिकल क्या नुकसान होगा, वो वो तो सेकेंडरी है या शायद और बाद में।
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ, बिल्कुल।
पहला डर इस बात का है कि बजाऊंगा कैसे, वही उसी पे याद आ गया। और दूसरा, राजन साजन जी में राजन जी कहते थे, हालांकि राजन जी दुर्भाग्यपूर्ण अब नहीं रहे हमारे बीच, कि संगीत सीखने वाला आदमी कभी अपराधी नहीं हो सकता। आप आप संगीत, अगर उसने संगीत सीखा है तो वो कुछ भी कर सकता है, अपराध नहीं कर सकता।
ये भी बात बहुत सच है।
और मुझे लगता है पिछले दो ढाई सालों में ashwin जी कुछ नहीं तो मैंने ढाई सौ तीन सौ शायद इससे ज्यादा ही, मतलब मैं अभी तुरंत जोड़ नहीं पा रहा हूं उतनी तेजी से, जितने कलाकारों से मैंने बात की है, अब तो मुझे लगता है कि ये ये बात पूरी दुनिया को समझनी चाहिए, सिर्फ भारत को नहीं, पूरी दुनिया को समझनी चाहिए कि जो हमारा आचरण है, हमारा जो बिहेवियर है, उसमें म्यूजिक का रोल क्या है।
हम्म।
अगर हम म्यूजिक सिखाएं तो क्या हम समाज में जो तमाम विसंगतियां हैं, जिसमें अपराध है, जिसमें तमाम सारी चीजें हैं, क्या हम उससे अपने आने वाली पीढ़ी में बच्चों को बचा सकते हैं? ये एक बहुत नई और बहुत फ्रेश डिबेट हो सकती है जिसको समझाने की जरूरत है आम लोगों को। खैर,
बिल्कुल, बिल्कुल। नहीं, ये तो बात हम लोगों में भी बात होती है। मैंने नीलाद्री भाई से भी जब बात किया था या, अ, कौशिकी जी से बात की, तो हम लोगों में ये मत तो है कि एकेडमिक में, मेन स्ट्रीम एकेडमिक्स में म्यूजिक को, क्ला-, IndianClassicalMusic को, अगर साउथ इंडिया है तो कर्नाटिक म्यूजिक और नॉर्थ है तो फिर हिंदुस्तानी संगीत को स्कोरिंग सब्जेक्ट बना दिया जाना चाहिए। यदि मैं ये मानता हूं कि हर, हर व्यक्ति सुरीला नहीं हो सकता, कि पैदाइशी सुरीला हर आदमी नहीं होता, पर उसके थियरी के अंडरस्टैंडिंग से जो फिलोसॉफिकल ज्ञान जो मिलता है और उससे जो कल्चर हमें जागरूक होता है उसके अंदर से एडिशनल जो चीज़ें होती हैं, वो बहुत सारा कुछ अपने पर्सनालिटी में उस चीज़ को बदलाव अच्छे तरीके, अच्छे तरह से बदलाव ला, लाया जा सकता है उससे। ये बहुत, ये तो गारंटी है, इसमें कोई शक ही नहीं। मैं ये नहीं कि मैं म्यूजिशियन हूँ और मुझे ब-, बताना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं। दिस इज कॉमन सेंस मेरे हिसाब से। बीइंग अ म्यूजिशियन, मैं ये खुद से मैंने अनुभव किया है इस चीज़ को, और मेरे आसपास के लोगों में मेरा, अ, बचपन का दोस्त अभी भी मेरे बहुत खास हैं, काफ़ी सालों से हम मिले नहीं, पर उस टाइम पे वो एकदम कर्ण कठोर, एकदम जीरो टोन डेफ, पर मेरे साथ रह रह के ना उसके अंदर पर्सनालिटी की चेंज आई।
वो रिदम में बहुत स्ट्रांग होने लगा था एक तरफ, वो तो म्यूजिकली चेंज हो रहा था, पर उसमें एज अ ह्यूमन वो चेंज होते गया। और उस, उसने बताई भी ये बात कि यार ये I was not like this, मैं शायद पहले चीटिंग करता था एग्जाम में, या अब मेरा मन नहीं करता ये चीज़ करने का। सो, वो जो बदलाव है वो शायद म्यूजिक की वजह से हुआ है, not because of me, but वो मेरे जरिए म्यूजिक की वजह से हुआ है वो। सो, ये मैं बहुत, अ, मतलब इसमें कोई संकोच ही नहीं है कि डाउट ही नहीं है कि ये तो है ही बात सच आपकी। मेन स्ट्रीम एकेडमिक्स में म्यूजिक होना जरूरी है, क्लासिकल म्यूजिक, ये बाकी नहीं, क्लासिकल म्यूजिक एक हद तक फोक होना चाहिए, फोक की कल्चर जो जहाँ जहाँ लोकल स्कूल्स हैं उस, अ, प्रांत के जो, अ, लोक संगीत है वो भी होना चाहिए। और अगर सीरियसली म्यूजिक सीखें तो हमें कहा जाता है कि हर चीज़ सीखनी चाहिए, कि गाना भी सीखो, वाद्य भी सीखो और ताल भी सीखो, ताल वाद्य भी सीखो, ताकि तीनों का संपूर्ण ज्ञान एक पद, प-, बनता जाए। और जो भी आप, आपकी चॉइस हो, अगर आप गायन चॉइस कर रहे हैं या वादन चॉइस कर रहे हैं तो, या तबला चॉइस कर रहे हैं, तो आपको बाकी दोनों डायमेंशंस का ज्ञान होता है। उससे अलावा पोएट्री सीखना बहुत जरूरी है। पोएट्री हमारी लिटरेचर और जितनी भाषाएं हम सीख सकें वो भी जरूरी है। मैं खुद सात भाषाएं बोलता हूं, उससे मेरे अंदर जो, अ, पर्सनालिटी की जो मेरे अंदर जो, अ, डेवलपमेंट हुई है, इट्स, मैं बहुत बड़ा श्रेय उसको देता हूं कि मेरे लैंग्वेज के नॉलेज की वजह से वो हुआ है। सो ये दोनों चीज़ें, पोएट्री और लैंग्वेज, ये बहुत ज़रूरी है। लैंग्वेज पहले, फिर पोएट्री। ऑफ कोर्स लैंग्वेज आए तो फिर पोएट्री भी आ जाएगी, पर ये बहुत ज़रूरी है। साहित्य, कविता, मोर इम्पॉर्टेंटली साहित्य तो है, कविता, पोएट्री ज़रूरी है।
ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाएं और अपनी राय रखें। इसके अलावा Raaggiri को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस करें, जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आएंगे आपके पास जानकारी यानी नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। आप वक्त हो तो तुरंत देखें, नहीं तो बाद में भी इस वीडियो को देख सकते हैं। हम आपको बता दें कि Raaggiri भारतीय शास्त्रीय संगीत के बारे में जागरूकता फैलाने का एक मंच है, जो एक रजिस्टर्ड ट्रस्ट है और 2014 से हम छोटे बच्चों के लिए खास तौर पर ये मुहिम चला रहे हैं, जिसका टाइटल है सुनेंगे तभी तो सीखेंगे।